हे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Aarush healthcare में। और आज की इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं Aquaket star मेडिकेटेड सोप के बारे में। इस video में हम जानेंगे कि इसके अंदर वो कौन सी Composition प्रेजेंट हैं जो हमारी स्किन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होती हैं। इस साबुन का एमआरपी क्या रहेगा, कितने ग्राम का है ये और इसको कौन सी कंपनी बनाती है, किस कंडीशन में इसको यूज़ करना है, इन सभी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। शुरुआत करते हैं पहले की तरह इसकी Composition से। तो इसके अंदर ketoconazole 2%, aloe vera extract 1%, cetrimide 0.5% और ग्लिसरीन की मात्रा इसमें 1% होती है। दाम की बात की जाए तो एक सौ अट्ठारह रुपये पचास पैसे इसका दाम है। 75 ग्राम का ये साबुन है जिसकी manufacturing S R S industries company करती है AquaLab कंपनी के लिए। बात करें अगर इसके यूज़ के बारे में तो ये जो साबुन है वो antifungal है और साथ ही साथ ये एंटी बैक्टीरियल का भी काम करता है। इसके अंदर जो है ग्लिसरीन और Aloe vera एक्सट्रैक्ट जो कि स्किन को मुलायम रखने में हेल्प करते हैं। देखिए, इसके अंदर जो ketoconazole प्रेजेंट है वो एक antifungal मेडिकेशन है, यानी कि आपके शरीर में जब भी कोई फंगस की वजह से इन्फेक्शन हुआ हो, जैसे कि अगर खाज है, खुजली है, डेंड्रफ है, तो ये उसको ट्रीट करने का काम करता है। इसके अलावा ये एक टीनिया वर्सिकलर नाम की एक डिजीज़ होती है, उस कंडीशन में भी ये काफ़ी इफ़ेक्टिव है। जिसके अंदर जो सिट्रीमाइड है वो एक एंटीसेप्टिक है जो कि किल करता है, यानी कि बैक्टीरिया को ख़त्म करता है, फंगी को ख़त्म करता है और साथ ही वायरस की वजह से होने वाले भी Skin इन्फेक्शन को ये ख़त्म कर देता है। बात करें कि इस साबुन को किस तरह से इस्तेमाल करना है, तो इस साबुन को अफेक्टेड वाले एरिया पे जेंटली रब करना है जब तक कि झाग फॉर्म ना हो जाए। उसके बाद दो मिनट तक उसे रखना है और साफ़ पानी से धो देना है। साबुन को लगाते वक्त ध्यान देने की ज़रूरत है कि साबुन का झाग आंखों में नहीं जाना चाहिए। अगर वो आंखों में चला जाता है तो आंखों में जलन हो सकती है। अगर गलती से इसका झाग आंखों में चला जाए तो साफ़ पानी से धो लेना चाहिए। बात करते हैं इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इस साबुन को एप्लीकेशन वाली साइड पे जलन हो सकती है, इरिटेशन हो सकता है, खुजली हो सकती है और साथ ही स्किन जो आपकी लाल हो सकती है। दोस्तों, ये जो साबुन है वो शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन के ड्रग है, यानी कि इसे Doctor की सलाह से ही आपको इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, आज की video में बस इतना ही। अगर video आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगली video में।